नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारे इस यूटूब चैनल में आज पने इस वीडियो में बात करेंगे मेप 8MG टेबलेट के बार में इस टेबलेट के अंदर अपन कंपोजिशन के बार में बात करें तो इसके इंदर दिया गया है मिथाइल पैडिसलोन 8 मिलिग्राम तो आज पने इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिरकार किस तरह की समस्याओं से रात पाने के लिए डोक्टर से इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं और इस टेबलेट का इस्तिमाल करने के बाद में पैसे इनको क्या केस के फायद है और क्या केस के नुक्सान इस टेबलेट का उपियो कई सारी समस्याइं जैसे कि सीवियर एलर्जिक प्रोब्लम जैसे कि यदि कोई पैसेंट उसको सीवियर एलर्जिक प्रोब्लम हो गई है मतलब की स्किन के ओपर बहुत ज़्यादा खुजली वगेरा चल रही है चक्ते के निसान हो गई है रात पाने के लिए डोक्टर से टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं इसके लावा कई बार पैसेंट को अस्तमा की समस्या रहती है पैसेंट को बार बार खांसी आती रहती है सांस लेने में दिक्कत रहती है तो ऐसी समस्याओं से भी रात पाने के लिए डोक्टर से समस्चाइं रहती है जैसा कि मैंने बताया रूमेटिक डिसोडर और अर्थराइटिस की समस्चाइं जोड़ों में दर्द वगएरा चलने में बहुत ज्यादा परिशानी होना तो इस परकार कि समस्चाओं से रात देने का यह है जो टेबलेट है काम करती है इसके अलावा कई समस्चाइं जैसे कि इसके अपर कोई घाव है ठीक नहीं हो रहा है फोड़े पुनसी बहुत ज्यादा हो गई है या फिर आंखों के अंदर दुंदलापन हो रहा है दिखाई देने में समस्चाइं हो रही है तो ऐसी समस्चाओं से रात पाने के लिए डॉक्टर से इस उसे रात देने का काम करती है साथ में पैसें को सांस लेने में दिक्कत रहने लग जाती है साथ में रूमेटिक डिसोडर जिस समस्चाइं रहती है अर्थ्राइटिस की समस्चाइं रहती है तो उनमें भी डॉक्टर्स कई बार इस टेबलेट को प्रिसक्राइब करते हैं औ लेकिन ऐसे पैसेंट जिननको बहुत जाधा प्रोब्लम रेती है तो ऐसे पैसेंट ओबार सुबों वहालों गिनैकी सलोबसाइन जाती है देखेंगे यह जो टेपवलेट पैसेंट को result बैतरीन देने के काम करती है देखे अपन बात करें इस टेबलेट के कुछ common side effects के बार में तो side effects बैसे आपको इसके कुछ भी देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन कई बार पैसेंट को देखें mood में change देखने को मिल सकता है पेट के अंदर किसी तरह गड़ड़ी देखने को मिल सकती है या फिर आपको नेंदाने जाए समझचाएं देखने को मिल सकती है या फिर किस तरह की और कोई problem allergic समझचाएं वगेरा होने लगे तो आप इस टेबलेट का इस्तेमाल करना बंद कर दें और अपने डोक्टर के सिला के अनुसारे इस टेबलेट का इस्तेमाल करें बात करें अपने इस टेबलेट की प्राइस के बार में तो मैं जिस टेबलेट का रिव्यू कर रहा हूँ मैप एटमजी इस टेबलेट की प्राइज मातर 53 रुपे के आसपा जिसके अंदरे 10 टेबलेट के स्ट्रिप आपको नॉर्मली मिल जाती है देखे यदि यह है जो टेबलेट है आपको मेप 8MG नाम से नहीं मिले तो आप इसके अंदर जो कमपोजिशन दिया गया है मिथा इलपेडिसलोन इस नाम से नॉर्मली मेडिकल इस्टोर से परचेस कर सकते हैं मेडिकल इस्टोर वाला अन्य ब्रांड के आपको यह है जो टेबलेट है देदेगा आपको ब्रांड नेम में चेंजे देखने को मिल सकता है और इस टेबलेट का इस्तेमाल करने बाद में पैसे इनको क्या केस के फायदे और क्या केस के नुकसान देखने को मिल सकते हैं आप सभी को संपूर्ण जानकरी मैंने इस वीडियो में दे दी है तो यदि आपको इस वीडियो से थोड़ी भी नोलिज मिली तो आप वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना वो चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दवा देना तक जब यहम अगला वीडियो डाले तो उसका नोट्पिकेशन आपको सब सब पहले मिल सके तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जब तक के लिए जहिन